ह लो गाइज, वैलकम बैक रो मन दाफ चानल तो गाइज कया हिसं हभू करता हैं अपर आपने जीनियर मस्त होंगे तो अपने जीनी को स्वास्तान मस्त बनाएं तो गाइज आज फुल हम जारा है सुल्तान गंज तो चलिये तो चलते हैं यहां से देवस्टेशन वहाँ ट्रेंड पड़ते हैं और फिर यहां से चलते हैं सुल्तानगन जाने के लिए निकल चुके हैं अभी आप बाहर का मौसम देख सकते हैं बहुत ही मस्ता धूप ज्यादा तो गर्मी भी है इवारा पूरा चेक कर सकते हैं और अभी जो अपना ट्रेंड देवस्टेशन से जेस्ट खूली है तो हम चलते हैं आगे आपको सारा अपडेट देते हुए दिखाते हुए चलेंगे आसना का थोड़ा बहुत माहों तो चली चलते हैं ह kä coming तो अभी जो हर फाइनली हैं हमारे ट्रेंस जेक रुका हुआ है एक ठ्रेन आरहा तो इसको पास जाएनक लिए आपना है ट्रेन रुका हुए तो अभी हम यहां पर बरहा हट उन्हेन परख sport कर शेक कर सकने हैं कि मौसँंपर का मस्त भी उए है यही वाला जो ट्रेन देखते हैं उधर से आ रही थी इसके वज़े से ट्रेन रुका हुआ था तर सिंगल लाइन के वज़े से थोड़ा सा ट्रेन अगरे डिले चलता है तो अब यह जो फैनले मार ट्रेन फिर से खुल चुका है यहां से चलता है आगे आपको दिखाते भी च चलता है और बिना कसी देरी के तो अब हम लोग जो है देवगार से आधा दूर पहुंच चुके हैं सुल्तान गंज के लिए एक बार आभे सामा जो इस्ट्रसन का भी उचिक कर सकते हैं यह कोई जो है देख सकते हैं टिकानी जो है रिल्वे स्टेशन मूल के है बागलपूर से पहले ही है अभी वर्चे कर सकते हैं पूरा यह अपनो ट्रेन खड़ी है तो चलते हैं अभी और आगे तरफ आपको दिखाते भी चलते हैं इसी तरह सब कुछ थोड़ा थोड़ा औ अब नजा रहा और फिर में लेंगे सुल्तान गंज आपको पर विए के साथ तो चली चलता हैं अगे बिनक्स तेरी के तो हम लोग फाइनली जो सुल्तान गंज पहुंच चुके हैं जेक कर सकते सुल्तान गंज इस्टेशन का भी पूरा कि यह वी गो फर सुल्तान गंज श्टेशन अब यह उनको उस साइड जाना है सीड़ी से निकलने के लिए यह अपना प्रवा सुल्तान गंज श्टेशन अब करें अब करें जो है तो है तो फैनल से निकल के लोग जो टोटो ले चुके हैं और यहां से चलते हैं आगे गंज घाट के तरफ गंज घाट जो स्टेशन से लगब खाई लोग को यहां से निकलनाए काल सुबर तो चलता है और पहुंचते की घाट के पास महागा के दर्शन करते हैं आपको भी करते हैं तो चलता है तो चटान चाहिए अवह से देरी कड़ सब कुछ करते हैं तो पहुंच चुकत है और यहां पे हम नोग जो हम सहरे हैं अभी होग है अब यहां चलते हैं घाट के टरब गूमते हैं आपको घुमाते हैं आर्स लिए dropdown तो यहां पर फी I have आगल में धारमसाला में रुके हैं यहां पर अपना सामान रख के निकल शुका घूमने यहां पर आप चिक कर सकते हैं तो बहुत ही नॉर्मल चार्ज तो वह आप ले सकते हैं अब दर्मसाला में मातर जो है रूम कोश्ट 50 रूपीज है फूर 5 परसन तो धर्मसाला में भी रूख सकते हैं और जो यह सब सेड है यह सब निसुलक है इसमें जो है आपको कोई कोश्ट नहीं लगे प्रिय फ्कोश्ट है अब देख सकते हैं प्रस्याड बना हुआ हम लोग घाट पर पहुंच चुके हैं और देखते हैं अंदर तरफ तो यह पहला घाट अब हम लोग पहुंच चिकार यहां पर जो अब गंगामिया का पानी बिल्कुल ही नहीं है अब इमनों को और नीशी जाना होगा गंगामिया के दर्सन के लिए अभी इस घाट में पानी बिल्कुल ही नहीं है यह मैं घाट है यहां का लेकिन अभी यहा यह दर जो आभी देख सकते हैं गंगा मैया का पाने नहीं है यह दर भी सूख चुका है अब यह लोग नीचे तरफ जा रहा है उधर जो हमको मिलेगा पानी गंगा मैया का पुरा चिक कर सकते हैं पूरा भीव यह दर देख सकते हैं मंदिर होएरा भी है यह दर से प्रगंगा जी का भी हो अधर यह पूल से जो इस मंदिर पे जाने का रास्ता यह दिन अभी पूरा सुखा हुआ है तो जहां से अपका मनक्रे वहां से आ सकते हैं अधर इधर से पूरा मंदिर का भी हुचे कर सकते हैं इसको जो बिलार मठ बोला जाता है हां से देख सकते हैं क्या आराम से बठा है तो यह जो है बिलार मठ मंदिर का जो है पीछे का विव है पूरा देख सकते हैं यह पहाड़ पूरा बना हुए मंदिर इधर पूरा घाट देख सकते हैं भी शूख गया है पूरा इधर देखते हैं जल कहां है इधर दूर दूर तक देख सकते हैं पूरा गंगा मंदिया का जो घाट है में कहें भी जल नहीं दिख रहा है उधर हमको निशे तरफ देखते हैं जाते हैं और कहां पे हमको गंगा मंदिया का धर्शन होता है इधर देख सकते हैं वहां पर आपको आगे जो जल दिख रहा है अंधेरा है पूरा चलते है अधर नीचे घाट पर आपको अधर गंगा मंदिया का दर्शन का आता है नहीं देख सकते हैं आप गंगा मंदिया के जह सामने है आपको दख सकते हैं गंगा मईया का दर्शन तो गैस फाइनली जो हम सुल्टान के जो गाट और सब कुछ आपको फ्लपाड दुखा चुके हैं अब सुबह जो हम यहाँ प्रस्णान हो रहा करेंगे फिर यहां से जल गए लेकर निकलेंगे बावाधाम के लिए तो फिलाल इस व्ड़ो में तना व्ड़ो को चल गए तो व्ड़ो को लाइक से और चैनल को सब्सक्राब जरू कीजेगा और आपको जो सुल्टान के आखर आणा है तो धरन शाला होगाने हमें रूख सकते हैं बहुत ही कम कोस्ट है वह तो ठीक है आए तो आप अराम से धरन ले सकते हैं तो फिरल इस वीडियों में इतना है वीडियों को लगा तो वीडियों को लाइक से और चैनल को सुस्क्राब जरू किज़ाएं मिलता आपको नेव वीडियों के साथ कुसी ने बता तक ये लिए जैन जैगारत